जैमातादी नवरात्र में महा अस्टमी और नौमी तिथी का सबसे ज्यादा महत्व है क्योंकि इन दोनों ही दिन कन्या पूजन भी होता है और विसेश कर इस दिन विसेश परियोग किये जाते हैं चाहे वो लौंग का परियोग हो या फिर सुपारी का परियोग हो लेकिन का बहुत बड़ा महत्व है इस दिन माद दुर्गा के महागोरी सुरूप की विसेश पुजा अर्चना भी की जाती है और इसके साथ ही रात के समय अपनी मनों कामना की पूरती के लिए तमाम तरह के टोने टोटके और उपाए भी करते हैं जिसके आपके जीवन के दुर्भा में बदल दिया जाता है ऐसा ही माननेता है तो रात किस में लोग कोंग बूल करने के लिए को कुई बढ़ने के लिए और उनको प्रसंद करके आप अपनी समस्त एक्छाओं की पूर्ती करवा सकते हैं तो इनको पसंद करने के लिए मा महागौरी को कुछ बिसेश प्रियोग होते हैं मा दुर्गा के सिद बीज मंत्र का जब भी इस दिन किया जाता है और माता रानी का जो बीज मंत्र है वो है ओम एंग रिंकलिंग महागौरी नमहा ओम एंग रिंकलिंग महागौरी नमहा ये मंत्र है मा महागौरी का और इस दिन दुर्गा अस्टमी के दिन रात के समय कुछ बिसेश प्रियोग किये जाते हैं आज हम आपको उन परियोगों के भी बारे में बताएंगे तो चलिए जानते हैं बिस्तार से देखिए दुर्गास्टिमी की रात में आप अपने घर के मुखे दरवाजे पर रात 11 से 1 के बीच एक घी का दीपक जरूर जला कर रखेगा और दीपक के नीचे थोड़ा सा गुलाल डाल दीजेगा गुलाल पीला गुलाबी लाल जो भी आपके पास है आपका दुर्भाग ये दूर हो जाएगा और संभव हो तो मा दुर्गा का पास में कहीं मंदिल है आप जा पाएं तो अच्छी बात अगर नहीं जा पाएं तो भी चलेगा तो आप घर में ही कर लीजिएगा माता रानी को कमल का पुस्प अरपित करें अगर कमल का पुस्प ना मिले तो मन में यानि मानसिक पुस्प बना कर मां को औरपीत कर दें भाऊ रखिए कि हम और पित कर रहे हैं दिल से इस दिनराथ के समय मां दुर्गा के मंत्र का जब क्या जाता है। 32 नामों का जब करें। दुर्गा सबसती का पाठ करें। आप जो कर सकते हैं वही कीजिए क्योंकि दुर्गा सब्तसती का पार्ट करना या दुर्गा जी का कोई भी पार्ट कर लेते हैं मादुर्गा के 32 नाम का पार्ट करते हैं तो घर परिवार में हमेशा सुकसान्ती बनी रहती है कुमारी करन्या को उनके मन पसंद वस्त्र का दा मादुर्गा के अब आशिरबास से जीवन बदल जाता है कि इस दिन रात के समय महा गआरी की पूंजा की जाती है अगर आपने दिन में कर लिया है तो फिर ठीक किया है तो रात में कर लीज़ेगा एक दूद से भरी underneath का-टोड़ी बाद में आप एक घंटे तक कमस्कम रहने दें बाद में सिक्का को उठा कर पोच कर हमेशा के लिए अपने पास रख लें धन आता रहेगा पूरे साल धन आएगा रात के समय अगर मा महागौरी को एक पान के पत्ते पर गुलाब की थोड़ी सी पंखुरियां रख कर मा को अरपित कर दें तो जीवन में धन अन की कमी कभी नहीं होगी अनवस्त्र धन आपको हमेशा ही सुलब होता रहेगा और मा लक्षमी की कृपा भी बरसेगी वैसे तो दुर्गाष्टमी के दिन सुहाग की वस्तू मातारानी को अरपित करने का विधान है और फिर सुहागीन महलाओं को भी पेट करने का विधान है अगर आप पासके मंदर में जा सकते हैं तो इस दिन जरूर अरपित कीजगा सुहाग की वस्तू और अगर आप नहीं भेट कर पा रहे नहीं जा पा रहे तो फिर मातारानी को घर में ही अरपित कर दें और आपके आस-पास में जो भी महला है उनको दे सकетे हैं धन आने के योग बनते हैं और जीवन में सुख सांती बढ़ती है अगर आप दुर्गा श्टमी की रात देवी को चुपके से सोलह सिंगार की वस्तू अरपित कर दें बाद में इसको आप परसाद के रूप में गरहन कीजिएगा जीवन की समस्त बाद हाएं सांत हो जाएगी जो आपको दान करनी है वो अलग होगी और जो आपको खुद के लिए यूच करना है वो अलग होगा यानि कि आप दान करने के जो आप मां को अरपित करते हैं थोड़ा सा दान कर दीजिए थोड़ा सा खुद के लिए भी रख लीजिए तो इससे क्या होगा धन भी आएगा सुक्सो भागे बढ़ेगा अब चुकि महास्टिमी का दिन है तो इस दिन बहुत सरा ये लोग तांत्रिक परियोग करते हैं क्योंकि ये रात बहुत बड़ी रात है और अस्टिमी की रात ब्रहमचर एका पालन चरूँ कीजिए अब इसमें ब्रहमचर एका पालन करना क्योंकि थोड़ी सी इस दिन सात्विक सक्तियां चागरित रहती है और तो थोड़ा पालन करना चाहिए भगवान का नाम लेना चाहिए तो हम बात कर रहे हैं अस्टिमी की दिन देखे इस दिन कुछ लोग आपको यानि अपना खुद का बनाने के लिए आपको गड़े में डालने को तयार रहेंगे इसलिए जरा समलके देखे किसी भी महास्टिमी के दिन किसी का दिया हुआ सफेद वस्तू मत खाईएगा सफेद वस्तू में ही लोग ज़्यादा तर टोने तोटके करते हैं चाहे वो बतासा ही क्यों ना हो आपको देर आप ले लीजे रख लीजे ये बात अलग है पर खाने से बचिएगा दूसरी बात आप भूल कर भी महास्टिमी के दिन कोई कितना भी मांगे दूद दही नमक घी जो लक्षमी को आकर सिक करने का चीज है मत दीजेगा किसी को किसी को नहीं चाहे वो दिन हो या रात हो याद रखिए और सबसे में बात ये है कि भूल कर भी किसी को पैसे उधार मत दीजेगा अगर इस दिन महास्टिमी के दिन आप पैसे देते हैं तो पूरे साल आपकी किलत रहेगी धन की और जिसको आपने दिया उसकी तो बले बले रहेगी इसलिए महास्टिमी के दिन लोग टोने टोटके करते हैं उनके प धन लेने के लिए कुछ न कुछ मांगने के लिए चले आते हैं तो ज़रा ध्यान रखिए सम्हल के रहिए और दूसरी बात जो कि महास्टमी का दिन है घर में सुक सांती बनाये रखिएगा और इसके पहले भी हमने आपको बताया कि बंदनवार लगा कर अच्छे से घर को सज मुख्य दर्वाजे को अच्छे से वेवस्तित रखिए घर में कलहकले जगड़े लडाई चिलाना जैसी चीजे मत कीजेगा सांती बनाये रखिए घर के मुख्य दर्वाजे पर हल्दी से या सिंदूर से स्वस्तिक जरूर बना दे पहले से बना हुआ है उस पर फिर से रि दीपक में दो लॉंग रखकर लाल धागे की बाती होगी दिया बाती कीजेगा पूरे घर में सकात्मक उर्जा बढ़ती चली जाएंगी अब अगर सनी देव के दोसों से मुक्ति पाना चाहते हैं तो इस दिन साम के वक्त आप हवन करते होंगे तो हवन में काला तिल वैसे दीपक में ही दो चार दाने सरसों के पीली सरसों के डाल दीजिएगा जो भी निगेटिव एनरजी होगी वो सांथ हो जाएगी आपको परिसान नहीं करेगी और सबसे बड़ी बात जो है इस दिन घर के सामने जो भी बैक्ति आ जाए कोई जानबर ही आ जाए बिना खाने प बैक्ति बिसेस आ जाए तो बिना कुछ खाए पिये मत जाने दीजिएगा क्योंकि इस दिन मा घूमती है मा लक्षमी इस दिन घूम घूम कर देखती है इसलिए उनको आपको मनाना है और मनाने के लिए ही तो घर के मुखे दरवाजे पर दिया भी जलाना है ताकि खुसिया भी आती रहे और प्रसनता भरी रहे और घर का बाताबरन जितना ज्यादा खुस रखिएगा उतना ही अच्छा है टेंसन फ्री रहेंगे पूरे साल एक दिन खुस रखे देखें फिलाल विदा लेते हैं धन्यवाद